आपर ब्रेस्ट फीडिन सुट भी इस्टाट विधिन हाउ मेनी आवर और आफटर आर नॉर्मल डिलेवरी है तो कितने गंटे के अंदर ब्रेस्ट पीडिंग करवाना चाहिए तो यह rule होता है कि within 30 minute और half an hour यदि normal delivery पूँचा है यदि cesarian section LSCS कहेंगे तब हम कहते हैं एक गंटे से दो गंटे के बीच में लेकिन यदि delivery normal होई है तो कितना within half an hour या फिर आधे गंटे में और 30 minute में next day यहाँ पर root of administration of vitamin K injection in a newborn is new born baby में जो vitamin K का injection दिया जाता है किस रूट से दिया जाता है तो vitamin K का injection हमेशा बच्चों में दिया जाता है intramuscular root से किस रूट से intramuscular root से जो लोग paper watch कर रहे हैं आपर video को देख रहे हैं आप लोग हिंदी में भी पढ़ते जाएगे जिससे आपको easy रहे समझना क्योंकि हर एक जगाए कि जो paper होते हैं लेकिन कभी कभी कहीं पर paper पूरा हिंदी में आ जाता है जैसा राजिस्थान में लास्ट टाइम हुआ था लेकिन पेपर बहुत ज्यादा easy आया था इसलिए उतनी problem नहीं हुई थी किसी को vitamin K का injection दिया जाता है intramuscular root से next नहीं हैं पर what is the normal temperature of term healthy baby यदि बच्चा 37 gestational week के बाद पैदा हुआ है तो उस बच्चे का जो temperature है वो कितना होगा option में 36 से 37 degree Celsius 36.5 से 37.5 degree Celsius 37.5 to 38 point degree Celsius after 38 degree Celsius तो कितना temperature होता है temperature normal की बात की जा रही है term baby में तो term baby में जो temperature होता है बहुता है कितना 37.5 से लेके 37.5 से लेके 37.5 था कि क्या है normal term baby का temperature है term healthy baby का मतलब होता है ऐसे बच्चे आप्टर 37 week का gestational period complete करके पैदा हुए हैं next नहीं है आप पर question नम्म फोर्थ normal average length of the term healthy newborn is जो normal length होती है एक term healthy newborn की वो कितनी होती है लंबाई 40 cm, 50, 60 है फिर 65 जो normal average length होती है किसी भी term healthy newborn baby की वो होती है लेकिन एक average length लंबा ही कुछी जाती है बच्चे की तब कितनी होती है 50 cm next नहीं है आपर joints between two cranial bonds are known as तो एसे joints दो cranial bonds के बीच में होते हैं वो क्या कहलाते हैं fontanels, bragma, sutures या फिस्कल joints तो क्या कहलाते हैं ऐसे joints जो दो cranial bonds के बीच में हो तो वो कहलाते हैं sutures next नहीं है आपर uterus becomes pelvic organ after uterus pelvic organ में कब convert हो जाती है 18-20 दिन में, 16-18 दिन में, 12-14 दिन में, या फिर 10-12 दिन में uterus बापिस से backward है जो pelvic organ में कब convert हो जाती है तो यह होती है 12-14 दिन में 12-14 दिन में, next है आपर diameter of the cervical canal after the complete dilatation तो cervix जब पूरी fully dilat होती है तो कितने cm तक होती है 12, 10, 8 या फिर 6 तो complete dilatation होता है cervix का कितना 10 cm कितना होता है 10 cm, after that और जो dilatation वाला step यहां पर पूछा है cervical cervical dilatation का होता है first stage of labour में next है आपर, a nurse is clamping umbilical cord and the nurse knows that the distance from the umbilicus is तो यह थी umbilical cord को clamp किया जा रहा है तो umbilicus से ना भी से umbilical cord के बीच का distance कितना होना चाहिए 2.5 cm, 5 cm, 7 cm, या पर 5.5 cm कितना distance होना चाहिए, 20 cm, इसको हम कहेंगे 2.5 cm जो अमलाइका से नाभी जिसको हम कहेंगे नाभी से अमलाइकल cord के बीच का जो distance क्लेंप करने के लिए कितना होगा 2.5 cm नेक्स्ट रहे हैं हाँ पर maximum अपगार scoring अपगार स्कोरिंग पूछा है निवबॉन बेवी का तो maximum कितना होता है 8, 10, 13, 20 maximum score का मतलब होता है सबसे highest तो वह होता है कितना 10 यदि 8 से अब आप 7 है that means क्या है बच्चा healthy है below 7 जाता है तो moderate condition में रहेगा जैसे जितना अपगार scoring अटती जाएगी 5 points है आप अपगार scoring में चेक किये जाते हैं उसी के according है आपर maximum score कितना होता है 10 next one है आपर which color identification band is used for girl newborn baby girl newborn baby के लिए कौन से color का identification band use किया जाता है hospital में साथ होता नहीं कि बच्चा पैदा हुआ और नाम रखके वो सुनने लगेगा आप ता तो उसको एक band पहनाया जाएगा इसमें क्या लिखा जाता है मदर का ना और जो बच्चे किस टाइम पर डिलेवर हुआ है वो तो यहां पर कौन सा color यूज किया जाता है पिंक boy के लिए पूंचे तो which of the following blood group is called a universal donor universal donor कौन से blood group को कहा जाता है O, A, A, B या फिर B तो जो O blood group बाले होते हैं जनरल यदि यहां पर पूरा option में हो तो आप इसको O negative blood group बाले सभी को अपना blood है जो दे सकते हैं लेकिन A, B बाले सब कर सकते हैं इसको universal recipient भी कहा जाता है next one which gland in the human body is called the master gland तो master grantee human body की कौन सी gland कहलाती है Pyrotate pituitary thyroid या पर sublingual master grantee कौन सी कहलाती है वो कहलाती है pituitary gland इसको हिंदी में कहें तो क्या है Puse grantee next one smallest cell of the human body to human body की सबसे छोटी cells कौन सी है sperm, blood cell, steam cell या फिर ovum smallest cell पूँचा है तो वो sperm यदि largest और biggest cell पूँचते तब हम कहते है ovum तो largest muscle है human body की कौन सी muscle तो वो gluteus maximus muscle कौन सी gluteus maximus muscle next question की तरह आप move करेंगे हम question है what is the average length of the ureter एक ureter जो ureter है bladder से sorry kidney से bladder सक urine को लेके आते हैं जो pipe type के रहेंगे ureter उनकी length कितनी होती है 15 cm 18 cm 25 cm की 32 cm कितनी length होती है तो वो की 25 cm or 25 cm next one how many carpal bones are there in hand तो हाथ में कितनी carpal bones होती है तो हाथ की बात की जा रही हो जो carpal bones कितनी होती है next one heart rate is initiated by heart rate को initiate करने का काम कौन करता है a b node sa node पुरकिंजे 5 hours या फिर नफ्दीज तो यह काम करता है sa node or cyano atrial node next रहे हैं आपर question largest and most complicated joints in human body is human body का सबसे बड़ा और complicated joints कौन सा है pivot gliding shoulder or knee joint सबसे complicated भी पूछा है और largest भी पूछा है तो होता है knee joint कहां का भुटने का जो joint है वो सबसे कठिन और जटिन जोड है next है आपर question which of the following is only movable bone of skull sorry जो आपका मस्तिस्क है इसकी only hill end उलने वाली bone कौन सी ethmoid है, mandible है, prental है, फिर maxilla है तो जो यदि skull की पूछ है, skull की जो bone है, hill end उलने वाली movable joint bond है, only mandible bone, कौन सी? mandible next one, total number of intercostal muscles intercostal muscles, ribs cage के हाँ पर रहेंगी तो उनके लिए total कितनी होती है, वो तो total होती है, 11 कितनी होती है, intercostal muscle होती है, human body में कितनी होती है, 11 next है आपर, anemia is caused due to deficiency, अब तो anemia किसके कारण होगा? iron की कमीं के कारण, vitamin B12 की कमीं के कारण, both and we have none of these तो anemia इन दोनों की कमीं के कारण हो सकता है, तो यहाँ पर आपका answer होगा A and B next question है आपर, while is produced from, तो bile cell का production करता कौन है? gall bladder करेगा, liver cells करेगी, pancreas करेगा की, spleen करेगा question number 22, कि bile का production, तो production करती है liver cells, storage करता है gall bladder यहाँ पर आपको याद रखना है, यदि only production पूछा है, तब आपको कहना है liver से अलेक्रत की कोशिकाएं, लेकिन यहाँ पर कहा जाता है कि जो while का storage है, वो store करने का काम कौन करता है, तो वो करता है gall bladder next यहाँ पर duration of bleeding in menstrual cycle, तो जो menstrual cycle होती है, ठीक फीरियट्स होते हैं, उसमें कितने दिन तक bleeding होती है एक से पांस दिन तक, टीन से पांस दिन या फर एक से तीन दिन, generally जो यहाँ पर रही 28 दिन की जो periods 28 दिन में आपकी cholesterol cycle याद भी period नाते हैं उसमें एक से पांस दिन तक bleeding होगी, कि इसन पांच दिन तक नेक्स्ट वन एक्स्क्लीजिव ब्रेस्ट फीदिंग इस रेकमंडेट पर एक्स्क्लीजिव ब्रेस्ट फीडिंग का वातलब ओल्ली ब्रेस्ट मिल्क अधरदैन कुछ भी नहीं तो ये फ op महिवैब्त गश्य करी कुыл भी-जार सकत दो After 6 month के बाद आप बेबी को कुछ खाना पीना स्टार्ट करवा सकते हैं, इसको भीएनिंग कहेंगे, हिंदी में बात करते हैं, तो अन्ने प्रासान या फिर कॉंप्ली वेल्ट्री फॉर्ट ब्रेस्ट फीडिंग 6 month की एज सक, जब तक बच्चा 6 महीने का ना हो जाए, after that के बाद बडिपरिफिएसन ऑ pac Debra संकार मील खाने के पहले के लिए फॉर्ट मील खाने के पहले के लिए सक कौन त्न भीबिप ऐसंन यूज किया जाए गा, MTC B I D CE FIT I D, Astron Bay PvE असन उन्प उगा, बिफॉर्प के वोगा, HA, C क्या होगा, आप जब डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्सन देखते हैं तो यह चीज़ आपको इजी ली याद रहेगी नेक्स्ट वन फाइनल स्टेप इन प्यूरिफेकेशन अब वाटर उनना लार्ज स्केल इज लार्ज स्केल पर यदि हम पानी को प्यूरिफाई करते हैं तो कौन सा स्टेप अपनाएंगे फिल्ट्रेशन, स्टोरेज, बॉइलिंग या प्रिसिंफेक्शन तो लार्ज स्केल पर वाटर को प्यूरिफाई किया जाता है बड़े पहिमाने पर जलका सुद्धी करण होता है तो फाइनल स्टेप कौन सा होता है फिल्ट्रेशन, स्टोरेज, बॉइलिंग या पर डिसिंफेक्शन जो फाइनल स्टेप होता है वो तर डिसिंफेक्शन नेक्स्ट बन है यहां पर कॉश्चन बिच अपर जो स्टार्टिंग के कॉश्चन है मैं आपको यहां पर कॉश्चन में 50 तक जल्दी जल्दी आंसर इसलिए दे रहे हूं क्योंकि जो मॉडल पेपर उसमें मैंने कॉश्चन एड किये थे और अल्रडी वह अप्लोड भी कर दिये हैं यहां पर जो सायनोटिक असायनोटिक दो तरीके कंजिनाइटल हार्ट डिफेक्ट होते हैं अब यहां पर सायनोटिक हार्ट डिसीज कौन सी है अड्रियल सेप्टल डिफेक्ट, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, टेरेटलोजी और फैलेट यह फिर पीडिये यहां पर जो आपका अंसर होगा वोगा टी ओ ओ एफ क्या है यह है असायनोटिक हार्ट डिफेक्ट बाकी सभी क्या है सॉरी, ASD, BSD, PDA क्या है यह सायनोटिक हार्ट डिफेक्ट है वो है टेरेटलोजी और फैलेट जिसमें टोटल चार्ड डिफेक्ट इंक्लूट रहेंगे नेक्स्ट वन विच अप दी फालेंग इस साइन अप्रीवियस चाइल्ड वर्थ के साइन क्या है रिजेड अब्डॉमिनल वॉल, गैपिंग ऑफ दे इंट्रोइटर्स, राउंड एक्स्टरनलोज या फिर ओवॉइड उट्रस जदी पहले प्रीवियस ली आपने बच्चे को जन्द में दिया है तो कुछ केस में फीमेल नहीं बता पाती है लेकिन हाँ पर जो as a healthcare provider, as a doctor क्या करेंगे जो gap रहेगा ज्यादा आपको देखने के लिए मिलेगा as compared to non-worth वाली लेडिज हैं जिन्होंने पहले कभी बच्चे को जन्द में नहीं दिया है नेक्स्ट वन है आपर, ideal time for tubectomy following menstruation is तो menstruation के time पर, ideal timing क्या होगी tubectomy के लिए ovulatory phase, proliferative phase, secondary phase या फिर menstrual phase तो कौन सी phase में क्या करवाना चाहिए, tubectomy जो permanent sterilization है female के लिए वो करवाना चाहिए तो वह proliferative phase, कौन सी? proliferative phase और first phase of menstrual cycle next one in which type of abortion fetus is dead and retained inside the uterus for a variable period तो कौन से type के abortion में fetus uterus में dead हो गया और उसी में रह जाएगा बाहर निकल के नहीं आएगा option में missed abortion, threatened abortion, inevitable abortion या फिर incomplete abortion तो ऐसे case में, क्या कहला है, missed abortion क्यों? क्योंकि fetus बाहर ही नहीं आया है, अंदर ही है और इवन जो variable period है, उस तक वह ही अंदर रहेगा तो सकता आपको ना तो bleeding देखने को मिलेगी और जो fetus है वो कहां dead हो जाएगा, uterus में ही next one, the part of the fetal circulation which become phosa ovallus after birth fetal circulation में जो part पड़े है हमने, phosa ovallus after birth बन जाएगा, लेकिन इसके पहले क्या कहलाएगा? अमलाइकल आर्टरी, अमलाइकल बेन, foramen ovallus after ductus arteriosus तो यह औरगन कहलाता है क्या? foramen ovall, after delivery के बाद एक अनवर्ट होता है किसमे? phosa ovallus में next one, which drug is? contraindicated in a laboring mother with hypertension तेदी, मा को hypertension है और मा के लिए जो medicine दी जानी है तो कौन सी medicine को contraindicate रखा जागा? that means अवे उसको नहीं देंगे prostaglandin, oxytocin, methargen या फिर magnesium sulfate तो prostaglandin दे सकते हैं, oxytocin दे सकते हैं, drug of choice magnesium sulfate है लेकिन जब यदि मा का blood pressure बढ़ रहा है तो उसको methargen और जो ergometrin substance है वो नहीं देना है क्योंकि uterus के tonicity को कम करेंगे और tonicity कम होगी तो बहुत जाधा bleeding होगी और जाधा problem बढ़ने के chances हो जाएंगे यह से case में जब मा को क्या हो BP की complain हो BP fluctuate हो बढ़ रहा हो प्रेगन लेवर के टाइम पे तो हम मा के लिए लिधारजन नहीं देंगे next one the third stage of labor ends with तो तीसरी stage है तो लेवर की कप खत्म होती है to or after birth of the baby तो यह तो fourth stage कहलाती अब्जर्वेशनल stage second option में है birth of baby यहां पर पूंचा है था यह तो आपका answer होगा delivery of placenta next नहीं है हाँ पर if the infectious disease can be transmitted directly from one person to another it is called जदी कोई फी infectious disease एक परसन से किसी दूसरे परसन को डारेक्ट ट्रांस्पेट होती है तो क्या कहलाएगी susceptible host communicable disease portal of entry या फिर portal of exit तो यह disease कहलाएगी कौनसी disease communicable disease next one infectious disease such as hepatitis B and C become a reservoir for pathogen in जितनी भी infectious disease है जिन में से hepatitis B और C के लिए reservoir जो hepatitis B और C virus है इनके जो pathogen उनको रिजर्वर का काम कहां पर होगा ब्लड में urinary tract में respiratory tract या फिर रिप्रोड़क्ट में hepatitis B हो गया और C का जो reservoir है वो कौन है तो वो होंगे blood क्या होगे blood और blood product यहां पर आप मार कर सकते हैं option नम्मर एक गो next question है आपर तू इस्ट्रलाइज surgical instrument और surgical dressing को इस्ट्रलाइज करते हैं कैसे करेंगे autoclave यूज करके सावन और पानी यूज करके ethylene oxide gas का इस्तेमाल करके और chemicals को यूज करके तो आप जो भी surgical instrument है फिर surgical dressing को इस्ट्रलाइज करने की बात की जाती है तब आप आप बन करके autoclave को mark कर सकते हैं क्योंकि best surgical instrument और dressing का जो इस्ट्रलाइजेशन होता है वो तो होता है autoclave से और जो best chemical इस्ट्रलाइजेशन होता है वो होता है sodium hypo chloride से next one hospital acquired infection are often related to poor hand washing and the hospital acquired infection especially इसको nozocomial infection का है hospital से होगा तो यह poor hand washing के अलावा और किस चीज से हो सकता है पूर यूरिनरी आउटपूट पूर perennial hygiene यूरिनरी drainage bag से और improper catheter care से तो यह सबसे ज़्यादर chances होंगे improper catheter care के कारण किसके कारण improper catheter care के कारण next one to achieve high level disinfection in two percent gluteal deides soak an instrument for जली 2 percent gluteal deides से भी आप जो सब्सक्राइब करते हैं कितने टाइम के लिए उसमें डुबा के रखना है तो रखना है at least 20 minutes तक कितना रखना है 20 minutes तक एसे ही सेम जो auto clearing में उसमें भी यह 20 से 30 minutes लेकिन इडिपेंट करता है क्या instrument क्या चीजा आप इस्टिलाइज कर रहे हैं उस पर next one question no 39 the most important step in the clinical area waste management is तो clinical area का जो बेस्ट है उसको manage करने के लिए most important step कौन सा है segregation transportation storage यह लेवलिंग most important step होता है segregation मतलब की अलग-अलग रखना cotton वाला कौन सा item है black bag में कौन सा item रखना है तो clinical waste management के लिए hospital का जो भी waste उसके लिए सबसे बेस तरीका क्या होता है segregation separate separate करके रखना next one which of the following nutrients help and tissue repair तो tissue की repairing के लिए कौन से nutrients जरूरी होते है vitamin, fat, carbohydrate यह पर protein तो यह काम कौन करता है सबसे अच्छा है यह करता है protein next question है यहापर question number 41 which pituitary hormone stimulates the secretion of breast milk from memory gland कौन सा pituitary hormone है memory gland को क्या करेगा stimulate करने के लिए help करेगा कि breast milk को secret कराओ prolactin काम करेगा है besopressin करेगा leutinizing करेगा फिर human chorionic gonadotropin hormone काम करेगा यह काम कौन करता है करता prolactin prolactin produce करेगा milk को लेकर निजेक्ट करने की बात करते हैं तो वह काम करेगा oxytocin हो कब बेबी निफल को सख करेगा तब नेक्स्ट हैं आपर which of which is the main source of estrogen and progesterone after the three month of pregnancy तीन महीने की प्रेगनेंसी के बाद estrogen and progesterone जो की एक normal healthy pregnancy के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं इनको release करने का काम कौन करता तीन महीने की प्रेगनेंसी के बाद यह hypothalamus pituitary gland, placenta या फिर ovary तो कौन है जो तीन महीने की प्रेगनेंसी के बाद अपना खुद का estrogen और progesterone बनाने का काम करने लगता है तो वो है हाँ पर ovary क्या होगा? ओबरी जो तीन महीने की प्रेगनेंसी के बाद जो अपना hormone बनाएगा वो है placenta before that a hormone ovary का जो corpus luteum है वो करेगा release लेकिन है आपर तीन महीने की प्रेगनेंसी के बाद पुछा यादी initial pregnancy पुछे तब आप ovary को मार कर सकते हैं क्योंकि ovary का जो corpus luteum है वो बनाएगा इसको लेकिन after 3 मंद की प्रेगनेंसी के बाद का यादी पुछा जाता है तो इंसूलिन सॉमेटरेस्टरेटन और लुका कोन हर्मोन सभी लेंगरेंस से ही प्रेड्यूस किये जाते हैं और यह लेंगरेंस आइसलेट्स आप पर होता है प्रेंकरीयाज में नेक्स्ट वॉन एंडियर फॉंटेनर अलस नूर्मली क्लोजा विट्वीं डाएजउ अब तो जो उन्टीर फॉंटेनल हीनीएं किसे एज के महें बंद हो जाते हैं गयों 2-3 महीने में 12-18 महीने में 37 महीने में ऑर एक से 9 महीने में टो यहां पर कहा एंटेर जो की 12-18 महीने की एज में उस्टार्ट हो जाते हैं लेकिन जो एंटीरियर है में 12-18 महिने में क्लोज होंगे नेक्स्ट वन विच अप दी फॉलेंग इस दा कम्बाइड वैक्सीन तो इनमें से कम्बाइड वैक्सीन कौन सी है एमेमर के साथ में दे देते हैं BCG जो एट टाइम ऑफ बर्थ दी जाती है यदि एट टाइम ऑफ बर्थ नहीं दे पाए तो बन मंत तक दे सकते हैं 0-1 एर और 1 मंथ और 1 मंथ टू बन एर तक कर डोज वर सलग होगा रूट सेम होगा नेक्स नहीं है आपर इन्फेक्शन ओप दा मिडल लियर इस कॉल्ड तो यदि मिडल लियर में इन्फेक्शन होता है तो हम उसको क्या कहेंगे साइनिसाइटिस, मास्ट्रोइड आइटिस, ओटाइटिस मीडिया, फिलेविर इन्थाइटिस इन्फेक्शन मिडल लियर का है तो हम उसको कहेंगे ओटाइटिस मीडिया, क्या कहेंगे ओटाइटिस मीडिया नेक्स वन, दा प्रॉसस ओप देवलप्मेंट ओप मैच ओटोवम होंगा क्या कहलाएगी ओविलेशन, यूफोरिया, यूजैनेसिस या फिर उसाइट तो ये प्रोसेस क्या कहलाएगी? ये कहलाएगी आपकी उजैनेसिस में अच्छे और ओवम बन रहा है, डेवलप फोराय तो उजैनेसिस मतलब प्रोसेस, ओविलेशन का मतलब क्या है? जो ओवम बना हुआ है, उस और कौन से दौनों किसका पार्ट है, तो ये आखों का पार्ट, नेक्स्ट क्वेस्टन है आपर, प्रोसेस बैक्सीन इस कौन्टर इंडिकेट होती है, कौन से बच्चों मेंदी बच्चे को क्या है? इस्ट्री ओप कन्वल्जन से है, इस्ट्री ओफ जुबलाइन डाइब पार्टीज है, इस्ट्री ओफ जॉइन डेस से है, फिर इस्ट्री ओफ टीवी है, तो जो पार्टीज बैक्सीन होती है, क्या है पार्टीज इसको सो दिन की खासी 100 डेस कप कहेंगे, फिर बूफिंग कप कहेंगे, इसके लिए जो बैक्सीन दीजी आती है, डीपीटी में जो पर्टिसिस कंटेंट होता है उससे क्या होता है जिन बच्चों को कन najwię Display प्रिविएसली जिन बत्चों को पहले तो क्या मैं का इस यह कान्वर्जम की सेंवाही उनको वाइट की जाती है क्योंकि इसको देने से sahब और जाधा चांस आज जो बढ़ जाते हैं इसीलिए प्रेग्नेंसी में कौन्सी वैक्सीन कॉन्टराइंडिकेट रखी जाती है वह रूबेला वैक्सीन को कॉन्टराइंडिकेट रखा जाता है even rubella antibody को detect करने के लिए conceive करने के बाद rubella antigen test भी किया जाता है next one which one of the following is an antioxidant तो इनमें से antioxidant क्या है? calcium है, vitamin E है, vitamin B है या फर vitamin A है कौन सा है जो antioxidant है? तो वो है हाँ पर आपका vitamin E कौन सा? vitamin E जिसको antioxidant भी कहा जाता है next one softening of the cervix during pregnancy is known as तो cervix का soft होना at the time of during the pregnancy क्या कहलाएगा? gaudel sign, curning sign, chadwick sign है फर hagar sign इस सभी sign है जो pregnancy में ही देखने को मिलेगे curning sign pregnancy में देखने को नहीं मिलेगा मां की gaudel, chadwick और hagar sign है तीनो sign pregnancy में देखने को मिलेगे जब increased vascularization के कारण जो cervix और वेजाइना का कलर है कैसा? sorry cervix और वेजाइना का जो कलर बदलेगा तो वो कहलाएगा chadwick sign softening देखने को मिलेगी तो वो कहलाता है क्या? gaudel sign next one the most serious complication of meningitis in young children is तो जो young age के बच्चे हैं उनमें meningitis जो layer है meningitis spinal cordobrine को cover करके रखी उसमें अधी infection, inflammation होता है क्या serious complication develop होने के chances रहेंगे blindness, epilepsy, hydrocephalus या पर peripheral circulatory failure तो सबसे ज़्यादा young बच्चों में meningitis के बाद serious complication बन सकता है तो वो होगा यहाँ पर मिरगी आना है epilepsy या फिट्स का आना next यहाँ पर extra calorie needs for a woman having singleton pregnancies यदि कोई woman singleton pregnancy का मतलब है uterus में जो implantation हुए only single baby का implantation हुआ है कितनी extra calorie की जरूरत पड़ेगी 200, 300, past तो यह फर 1000 यदि lactating mother का पूंचे तब हमको कहना है 500 तेकि यदि singleton pregnancy में कहा है तो female के लिए 300 calorie extra खाने की जरूरत पड़ेगी बाकि ऐसा नहीं है कि जो ब्लेस में आप जाके देखे रूरल एरिया में देखे जो pregnant mother है उनके लिए कहा जाता है ज्यादा से ज्यादा खाऊ लेकर नहीं है singleton pregnancy में कितनी जरूरत होती है जो भी आपकी डेली का रूटीन है उसमें आपको 300 calorie extra लेना है लेकिन इनिसियल प्रेगनेंजी फस्ट ट्राइवेस्टर में पूंचे तो कुछ भी आपको extra लेने की ज़रूरत नहीं है next one question number 55 which statement is right about sephelo hematoma sephelo hematoma के बारे में सही point क्या है can cross suture line always present at birth a cut due to improper penis drainage can't cross the suture line यहाँ पर जो इसको लेके सही point है वो क्या है तो वो होता है कि उस sephelo hematoma होगा यहाँ इसा प्रेजेंट नहीं होता है और इस suture line को कभी भी cross नहीं करेगा यहाँ पर आपका answer भी होगा D pelvic pressure ज्यादा पढ़ने के कारण यह swelling देखने को मिलेगी तो वो क्या कहलाती है sephelo hematoma next one absence of breathing is known as तो breathing के absent होने को क्या कहेंगे disnea, apnea, sinus, यह फर collapse disnea का मतलब होगा breathing difficulty apnea का मतलब होगा absent होना sinus का मतलब होगा tissue में oxygen की supply नहीं होपा इसकी body blue color की पढ़ना लगी तो यहाँ पर जो absence of breathing क्या कहलाएगा आपका apnea next question है आपर the definition of health by WHO includes all aspects easy paper है the definition of health by WHO includes all aspects except WHO ने जो definition दी है health कि इसके अगोड़िक्स अभी expect है कि एक को छोड़कर physical, mental, social, spiritual लेकिन reproductive नहीं है physical, mental and social well-being not mainly in absence of disease तो यहाँ पर option में reproductive हो है और जो की नहीं है इसका part का यहाँ पर आपका answer क्या होगा C next one normal duration of invalution of uterus इसके लिए कितना time लग जाता है 6 महीने, 6 हफते, 2 महीने या फिर 3 महीने तो इस टाइमिंग की बात की जा रही है तो कितना लग जाता है 6 weeks जिसको हम perpirium period कहते हैं इसमें uterus के अलावा जो बाकी और और गन है बो भी revert work हो जाते हैं non pregnant stage में next है है आपर वेदी जब uterus normal अपने safe size में बाफिस revert work नहीं होती तब उसको हम कहते हैं sub involution next one difference between oral and auxiliary temperature तो oral और auxiliary temperature के बीच में कितना difference होता है 0.6 degree का, 1 degree का, 1.5 का फिर 0.1 का, जब आप oral और auxiliary temperature ले रहे हों तो जो बीच का, जो difference हो कितना होता है वो generally 0.5 होता है लेकिन option में 0.6 है तो आप इसको भी mark कर सकते हैं initial sign of respiratory distresses respiratory distress का initial मतलब early sign क्या है cyanosis, grunting sound, acypnea या नेजल flaring तो initial sign की बात की जा रही है तो initial sign कौन सा है तो वह नेजल flaring क्या है नेजल flaring जब सास लेंगे बच्चे तो नाग के हाँ पर आपको जो nasal है, जो nostril है वो क्या रहेंगे examination, यदि कोई nurse किसी newborn baby के लिए assist कर रही है क्या कर रही है, यदि कोई nurse किसी newborn baby को क्या कर रही है, assist कर रही है, I examination कर रही है which assessment finding is abnormal about normal pupil यदि आप बच्चे की newborn baby की आखों का examination करते हैं तो यहाँ पर कौन सी assessment आपको बताएगी जो newborn baby की pupil से हो क्या abnormal है, इसमें कुछ आसमाइन है equal pupil in round safe reactive to light यदि non reactive to light क्या होगा जिससे पता चलेगा कि baby की जो पुतलियां है वो सही तरीके से काम नहीं कर रही है तो वोगा non reactive to light round safe एसे गुमाएगा, equally करेगा light देखके eyes blink करेगा लेकिन light देखके blink नहीं कर रहा, that means baby की eyes की जो पुपल है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है soft ear lobe, verneck sazosa cover whole body, long nail या फिर low birth weight तो जब बच्चा क्या है, preterm यहां पर होता है तो बच्चे के soft ear lobe आपको देखने को मिलेंगे verneck sazosa से cover रहेगी body, low birth weight बच्चा रहेगा 36, sorry, 37 week के पहले हो जाएगा, तो बच्चे में पूरा बरनेक sazosa क्या रहेगा, cover रहेगा, चीजी, substance होता है जो, year lobe bhi बहुत जादा soft होंगे, बच्चे का weight भी कम रहेगा लेकिन long nails, लेकिन long nails I know you told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you never said you felt that way because you're trying to stay strong and fake a smile until I look away but I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away as you fade away yeah, I'm about to fade away cause every time I wake up I feel like it's Monday something's going wrong with all the chemicals up in my brain all of a sudden I don't look at anything the same way gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient okay just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place you wanna love me, well then baby I have a taste all the highs and the lows, no you'll never be the same I don't really wanna hurt you but I can't control the pain if you're sticking by my side baby we could be okay okay, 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 maybe you could be the change I need today, I promise that I'm there propel this way, I'm really hoping you will choose to stay through all the pain Anaheim ओबरी करती है, आइपोथेलिवस करेगा, एंटीर पिट्यूटरी करती है, पोस्टीर पिट्यूटरी करती है तो जो hormone है, follicul stimulating hormone इसको कौन release करता है तो इसको करता है secret कौन? anterior pituitary gland कौन सी gland? anterior pituitary gland next one how many calories is there in 1 gram of fat? तो 1 gram fat में कितनी calorie होती है? तो 1 gram fat में 9 calorie होती है और 1 gram protein और carvohydrate में 4 calorie होती है तो यहाँ पर आपका answer होगा 9 calorie लेकिन fat की जागा carvohydrate और protein पूछते हैं तो 4 calorie next one which nutrients help in tissue repair? tissue repairing में कौन से nutrients help करते हैं? तो वो होते हैं क्या? proteins क्या होंगे? protein option में fat, protein, carvohydrate and vitamin next है हाँ पर question question number 70 infective period of food poisoning is caused by तो food poisoning कौन से bacteria के थरो होगी? salmonella से, staphylo focus से, chlorostadion से या फिर ecoli से तो जो food poisoning का जो infection होता है, जनरली वो होता है salmonella से और इससे salmonella से ही क्या होता है? salmonella typhi हो गया इस जब से क्या होगा? typhoid तो यहाँ पर food poisoning कौन कौस कर सकता है? तो वो है salmonella chlorostadium, titanis के लिए responsible है ecoli से अलग problem होगी यहाँ पर लेकर जो food poisoning का region होगा वो कौन होगा? salmonella next one how many drops in a standard drip set makes 1 ml? 1 ml में drip set होता है, कितनी drops होती है? 20, 15, 16 या फिर 20 कितनी drops होती है? तो यह होती है, total 50 drops कितनी? 50 drops 1 ml में 15 drops रहेंगी next one which of the following minerals should be taken by a child suffering from ricketts तो कौन सा mineral दिया जाएगा? यदि बच्चे को ricketts है? ricketts कव होता है? जब vitamin D की कमी हो जाती है बच्चों में तो vitamin D की कमी होती है vitamin D के साथ साथ क्या जरूरी होता है? तो चाहिए पढ़ता है calcium इसके current bonds मजबूत रहें vitamin D को absorb करने के लिए किसकी ज़रूरत होती है calcium की इसलिए आपका answer क्या होगा? calcium कौन सा mineral दिया जाएगा बच्चे को? calcium next नहीं है आपर question 73 the most common cause of blindness in India तो भारत में सबसे ज़्यादा अंधापन किसके कारण होता है? cataract के कारण procoma के कारण refractive errors के कारण या फिर बिटामिन की कमीं के कारण तो सबसे ज़्यादा इंडिया में जो blindness होती होती है moti away nor cataract के कारण next one frozen DPT vaccine should be तो यदि DPT vaccine जम गई है frozen हो गई है तब आपको क्या करना है? second trolley before use allowed to melt before use discard करना है या फिर बोट to the room temperature तो यहाँ पर यदि DPT vaccine frozen है तो हमें इसको तुरंट discard करना है ना तो हिला डुला के use करना है कुछ नहीं करना है सिदा इसको अलग कर देना है next one कि जो breast milk है two week की delivery के बाद जो release होगा वो क्या कहलाएगा? colostrum, transitional milk, mature milk क्या फिर end milk यदि initial कहते हैं delivery के तुरंट बाद जो कहला था colostrum जो कि yellow color का होता है लेकिन दो week की pregnancy delivery के बाद कहा है तो यह कहलाता है कौन सा milk क्या कहलाएगा? mature milk next one first decidious teeth appear in infant at the age of तो जो पहले decidious teeth जिनको प्राइमरी teeth भी कह सकते हैं तो इक अब इरप्ट होना start होते हैं six month में, six साल में, eight महीने में कि बारा महीने में तो छे साल के बाद तो प्राइमरी teeth आते हैं दुसके जांस कों कहते हैं गिरना start होते हैं पर्मनेंट teeth आने start होते हैं लेकर इनिसियल एरप्ट होता है six महीने की age से कबसे? six महीने की age से next one the baby gain is based within one year of age तो एक बच्चा है जो अपना एक साल में कितना वजन गैन कर लेगा two times of birth weight three times of birth weight four times of birth weight five times of birth weight यदि बच्चे का जो एक साल का पूच्चा है तो एक साल का बच्चा कितना weight है जो gain कर लेगा एक साल के बच्चे के weight gain की बात की जा रही है तो एक साल में हो जाता है तीन गोना triple double हो जाता है पांस के छहने ही नहीं की age में लेकिन तीन गोना कब हो जाता है एक साल में यहां पर पूच्चा एक साल में कितना हो जाएगा three times of the birth weight next one head circumference and chest circumference become equal in infant at the age of तो बच्चे का head circumference है और chest circumference है किस age में equal हो जाता है मतलब दोनों age से रहेंगे तो वो होता है एक साल की age में कब one year age में head circumference है और chest circumference है दोनों एक पल हो जाते हैं कब जब बच्चे एक साल का हो जाए तब next one following are the method of induction of labor accept तो labor को induce करने के लिए मतलब यदि proper contraction uterine contraction नहीं आ रहें तो induce करने के लिए सब कुछ कर सकते हैं किसी एक को छोड़कर methylgene देंगे artificial rupture of membrane करेंगे जिसको MRM कहेंगे prostaglandin देंगे लेकिन हाँ पर कहा है जो नहीं देंगे तो भोगा mithargin हमें mithargin नहीं देना है क्यों क्योंकि mithargin देंगे अधी हम तो जो uterus के contraction आ रहे हो उनको हो औरे क्या करेंगा disrupt टॉन है जो मसल्स की वो क्या करेंगा भी करेंगा इसलिए हमें क्या करना है mithargin नहीं देना है माकी सब कुछ दे सकते हैं next one human milk is rich in all except human milk में सब कुछ होता है किसी एक को छोड़कर पैट होगा protein होगा लेकिन iron नहीं होगा vitamin C नहीं होगा vitamin D नहीं होगा यहां पर आपका अंसर होगा scene iron next one बभीता LMP begins 28th मार्ट 2017 हर EDD should be which of the following EDD का मतलब होता है estimated date of delivery calculate कैसे की जाती है LMP plus 9 month plus 7 days LMP कबराह last menstrual period LMP का first day count किया जाता है तो वो था 28 मार्ट 2017 को अब EDD आपको निकालना है तो 28 मार्ट 2017 में 9 महीने जोड़ दें और साथ दिन और जोड़ दें तो टोटल आपका GDD निकल के आएगा वो कितना आएगा वो निकल के आएगा आपका 4 जनवरी 2018 कितना 4 जनवरी 2018 next one the inner most layer of the heart heart की inner layer कौनसी है endometrium pericardium myocardium endocardium तो inner most layer है heart की कौनसी endocardium कौनसी है endocardium next नहीं है अपर over the counter pregnancy test is considered as over the counter pregnancy test है हाँ पर कहा है तो इसका मतलब क्या है possible sign of pregnancy presumptive sign of pregnancy probable sign of pregnancy या फिर positive sign of pregnancy कौनसे sign होंगे यदी pregnancy over the counter pregnancy test है जो रही नहीं आ रहा है बार बार तो यह कौनसे sign माने जाएंगे तो यह माने जाएंगे probable sign of pregnancy की probability है next one is during pregnancy deficiency of the following leads to neural tube defect तो प्रेगनेंसी में किसकी कमीं के कार्ण बच्चे को entity develop होगा तो वो होता है folic acid क्योंकि जो spinal cord बनना स्टार्ट होती है वो folic acid के लिए ही सबसे ज़्यादा helpful folic acid रहेगा और यहाँ पर एदी folic acid ही कम हो जाता है क्या होगा neural tube defect होने के chances baby में ज़्यादा रहेंगे next one during which stage of labor placenta is expelled तो हमने कई बार पढ़ा first stage ने cervix dial it होगी second baby बाहर आएगा third ने प्लेसेंटा बाहर आएगा और थे जो अब्जर्बेस्टेज है observe करना है मा को तो हैं पर का है placenta के लिए तो वह होगा third stage next ने हैं हापर which of the following condition is screened by pap smear pap smear से किसका पता करेंगे हैं ovarian cancer का endometrial cancer cervical breast cancer pap smear mastectus किया जाता है तो किसके लिए होता है cervical cancer के लिए next ने हैं हापर fertilization अकरसें तो fertilization कहाँ पर होता है fallopian tube में, ovary में, uterus में की vagina में fallopian tube के ampula part में implantation होता है uterus में लेकिन जब यही fallopian tube में हो गया implantation भी हो गया तो वो कहलाने लगती है ectopic pregnancy और tubal pregnancy next ने हैं हापर what is the expected weight gain by antinatal mother during the first 20 weeks initial 20 week मतलब की first trimester है first trimester में एक मा का कितना बजन है जो बड़ेगा 0.521 kg 223 kg 324 kg या फिर 4 से 5 kg 20 weeks मतलब 4 महिने तो यहाँ पर कितना बजन gain होगा सबसे ज़्यादा weight gain होता है third trimester में especially 7-8 नाइन मन्त होएं यहाँ पर बात की जा रही है कब की कि जो first 20 weeks है तो सबसे ज़्यादा weight gain है जो और 20 weeks में कितना weight gain हो जाएगा तो यह होगा आपका 2-3 kg तक कितना 2-3 kg तक next है हाँ पर what do you mean by fetal macrosomia fetal macrosomia का मतलब का है birth weight more than 1 kg large size head fetal distress birth weight more than 4.5 kg तो यह condition देखने को मिलती है जिन मा को diabetes हो उनके बच्चे जो normal birth weight है उससे कई गुना जादा बड़े होते हैं वो कहलाता है fetal macrosomia जब मतलब डाइबिटेक होती है तब तो यहाँ पर birth weight होता है 4.5 kg से भी जादा more than 4.5 kg से भी जादा next नहीं है आपर which abdominal grip is used to assess the descent of the head in a pregnant woman तो हमने grip पढ़ी है leopold maneuver कौन सी grip है जिससे baby का head है वो किस position में वो चेक करेंगे हैं fundal grip से lateral grip से pelvic one grip after pelvic second grip तो यह grip हमने कई बार पढ़ी है leopold maneuver की grip है तो grip है pelvic second grip जिसससे हम baby का head का जो part है किस तरीगे से present उसको find out कर सकते हैं next one first movement of baby that is felt by the mother it's known as the quickening क्या होगा quickening option में lightning इसको welcome sign कहेंगे pregnancy का battle lord placenta का एक abnormalities है engagement का मतलब है यहाँ पर baby कितना engage हो चुका है pubic symphysis में next one why does bed rest is essential in pre-eclampsia तो यदि मा को pre-eclampsia है pre-eclampsia क्या है pregnancy induced hypertension है तो यहाँ पर bed rest करने के लिए क्यों कहा जाता है to prevent the eclampsia to mobilize tissue fluid circulation to prevent premature labor या फिर improve blood circulation and decrease the edema bed rest कभी कभी किसी मदर को pre-eclampsia तो complete bed rest कहने के लिए कह दिया जाता है और यह किया जाता है circulation बड़े हो और edema क्या हो कम हो उसके लिए तो यहाँ पर आपका अंसर क्या होगा D next यहाँ पर which is the hazard of induction of labor with pitocin which is the hazard of induction of labor with pitocin pitocin के क्या hazard है जब हम labor induce करते हैं तब मतलब क्या effect हो सकते है elevation of blood pressure infection rupture of uterus या फिर अर्ली rupture of membrane pitocin से क्या होने के chances रहेंगे तो pitocin से uterus के rupture होने के chances ज़्यादा रहते हैं किसके uterus rupture होने के chances ज़्यादा रहेंगे इसलिए बहुत ही carefully pitocin दिया जाता है एक तरीके से हम इसके side effect भी कह सकते हैं next one which is the common and ideal female pelvis तो वो थी है gynecoid pelvis इस gynecoid pelvis को क्या का जाता है ideal female pelvis का जाता है normal vaginal birth के लिए next one है आपर which hormone is helpful in growth of ovarian follicles तो ovarian follicles की growth के लिए कौन से hormone helpful रहते हैं FSH, LH, estrogen, apoprogesterone तो ovarian follicles की growth के लिए कौन से hormone जरूरी होते हैं तो वो है आपर FSH follicle stimulating hormone next one what is the reason of golden color of amniotic fluid तो amniotic fluid clear concise color का होता है normally लेकिन जब यह गोल्डन कलर का हो जाए that means कुछ problem है तो इसमें होगा RH incompatibility में fetal distress में, pre-maturity में कि post-maturity में तो जब जो amniotic fluid का color कैसा हो जाए golden color का हो जाए तो होता है RH incompatibility में किसमे RH incompatibility में next one which among the following vessels contain higher oxygen concentration and fetal circulation तो fetal circulation में oxygen का सबसे जाए supply करने का काम कौन करती है amniotic vein pulmonary artery, ductus venus यफ ductus artery उसे से काम करती है amniotic vein जो इहाँ पर amniotic artery होती है वो deoxygenated blood करी करती है और जो vein होती है वो oxygenated blood को करी करती है next one what is the commonest cause of PPS PPS का most common cause क्या है postpartum hemorrhage atomicity of uterus sub involution, birth injury या फिर perperial sepsis common cause पूँचा है तो वो था atomicity of uterus next one primary health care is essential care that it is primary health care essential health care है किस तरीके की होना चाहिए accessible and affordable होना चाहिए affordable and acceptable होना चाहिए acceptable होना चाहिए फिर all of the above होना चाहिए तो जो primary health care है इसमें सभी चीज़े हो एक तो आप उस चीज़े को avoid कर सकते हैं accept कर सकते हैं और access कर सकते हैं उस चीज़े को तो या आपका सभी चीज़े होना चाहिए इसमें next one community health care is focus लो community health care किस चीज़े पर focus करेगा poor people पर मतलब गरीब लोगों पर बीमार लोगों पर माँ और बच्चे पर पूरी community पर तो यह करेगा poor community पर ऐसा नहीं किसी particular section में वो अलग-अलग type के program होते हैं उसमें आएगा next नहीं हाँ पर disease that is spread by insect तो कौन सी diseases is insect से होगी measles, malaria, cholera या फिरूफिंग कप तो वोगा malaria इससे mosquito से होगी बागी सभी इनके लिए bacteria virus responsible रहेंगे next question है आप पर IMR infant mortality rate includes death of child up to the age of infant mortality rate में जो death होती है बच्चों की कि सेज की consider की जाथी एक महीने के 15 महीने के 12 महीने के 6 महीने तक के तो इसमें जो death consider की जाती है वो होती है 12 महीन तक के और 1 एज ग्रूप तक के बच्चे जो क्या कहलाती है infant next one principle of primary health care except one is तो यहाँ पर